अगली खबर आ रही है गया से, जहां बीते मंगलवार दिन बुनियादगंज थाना की गश्ती गाड़ी ने बाइक चालक को ठोकर मार दी, जिसमें बाइक चालक बुरी तरह जख्मी होकर सड़क पर ही गिर गया, जिसे बेहतर इलाज के लिए स्थानीय अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां डॉक्टरों ने हाथ पैर टूटने की बात बताई है। आपको बता दें कि बीते दिन बुनियादगंज थाना की पेट्रोलिंग गाड़ी ने अपने क्षेत्र में गश्ती कर थाना की तरफ आ रही थी, तभी बाइक चालक विपरीत दिशा की ओर जा रहा था। बताया जाता है कि पुरानी जीप होने की वजह से ब्रेक नहीं लगने के कारण बाइक सवार को ठोकर मार दी, जिसमें बाइक सवार बुरी तरह से जख्मी हो गया। घायल व्यक्ति की आर्थिक स्थिति पूरी तरह खराब है, जो प्रशासन के द्वारा किसी भी तरह का सहयोग नहीं किया जा रहा है। एक तरफ पुलिस के द्वारा पुरानी गाड़ी के ऊपर फाइन जुर्माना किया जाता है, तो दूसरी ओर थाना के पुलिस अधिकारियों के जवानों ने पुरानी गाड़ी से पेट्रोलिंग व गश्ती करते हैं। एक तरफ पुलिस प्रशासन नियम कानून पर चलने के लिए जनता को सलाह देती रहती है, तो वहीं खुद दूसरी तरफ खाकी वर्दी वाले लोग नियम की धज्जियां उड़ाते हैं। आपको बता दें, 15 साल से अधिक समय की गाड़ी से चलना सुशासन को अंगूठा दिखाने से बाज नहीं आ रही है। तभी तो मानपुर क्षेत्र में क्राइम कंट्रोल नहीं हो पा रहा है, जिससे समाज में अशांति का माहौल कायम होता जा रहा है और लोग असुरक्षित महसूस करने लगे हैं और पुलिस प्रशासन पे विश्वास भी खत्म होता जा रहा है।
लगभग अपना घर से निकले हैं और निकल के और गए, हम नाश्ता करने लगे, नाश्ता कर ही रहे हैं और फिर मेरा बेटी जैसी नाश्ता करने के लिए बैठा और उधर से कॉल आया कि भैया जी के एक्सीडेंट हो गया है, हाथ पैर सब टूट गया है, बहुत सीरियस है, आप आइए। हम लोग दोनों माँ बेटी है, मेरे घर में कोई नहीं है। तो हम तो छाती पीटने लगे कि मेरा अब हम करें तो क्या करें। तो उतना ही में हम फिर कहें कि भाई ऐसे करे से काम चलेगा, चलो हम परिवार तक करते हैं, तो परिवार तक सब तर फोन करे, तब सब फिर परिवार हुआ जुटा है।
ये सूचना मतलब कहाँ से आया, किस कोई थाना से ही आपको सूचना मिला?
वहीं से आया, थाने पर से आया। हाँ, इनके मोबाइल से आया है, मतलब कोई दूसरा कोई किया।
अच्छा, इनके ही मोबाइल से मतलब आया।
हाँ, इनके मोबाइल से दूसरा कोई किया है।
अच्छा, पुलिस अपना मोबाइल से नहीं किया। ये मतलब सूचना आया कि मतलब इनका जो एक्सीडेंट हो गया है।
हाँ, हमारे घर में कोई नहीं है, हम लोग माँ बेटी हैं।
तो फिर आप लोग थाना पहुँचे तो फिर क्या देखे मतलब इनको ये?
थाना नहीं है, हम वहाँ जाने के लिए सोच रहे थे तो सब बोले ना कि आप मत जाइए, हम लोग जा रहे हैं। तो इधर से गए ना आदमी, तो वहाँ से लग रहा है कि मेडिकल ने ऐसी टाक हाथ में पूरा फटा हुआ है ना, 10-12 वो टाका पड़ा हुआ है उसमें हाथ में।
हम्म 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 हम्म।
तो ब्लड इतना गिर रहा था ना, बोले कि वहाँ मेडिकल थाना लाते लाते तो ब्लड बर्बाद हो जाएगा आओ। और वहाँ ब्लड इतना का तो गिरा है ना कि ब्लड को बालू से झाँप दिया गया है। अब पूरा शर्ट अब ये जो हेलमेट में रहते वो अब ये सैंडो गंजी पूरा बोत होइल है।
नाम बता दीजिए।
मेरा नाम किरण देवी है।
कौन है आप इनके?
हैं?
आप इनके कौन हैं?
पत्नी है इनको सर।
हाँ बताइए। हाँ ठीक।